शाउमी का सब ब्रेंड रेड्मी ने चाया ना में 26 में को अपने तीन स्मार्टफोन लांच किये जिसमें की दो 5G स्मार्टफोन है और एक 4G स्मार्टफोन है जो की 4G है उसका नाम है रेड्मी 10X 4G और बाखी जो दो स्मार्टफोन है वो 5G है जिसमें की एक का नाम है रेड का इंडिया में किसी और नाम से देखने को मिरें जी या इसमें से एक स्मार्ट फोन का नाम होगा रेटमीन नोट अटेन प्रो एंडिस्टा चाहिए इंटिया का मोस्त वरतेरенко कगा ऐस टू इन तो दुEh जो स्मार्ट फोने 5G हैं इनमे आपको डुएल 5G का सपोर्ट दैखने लि Edge日本 लिए वर्ल्ट के सबसे चीपेस्ट स्मार्टफून दोनों जिसे स्मार्ट्फोन हैं वो एक गेमिसे स्मार्टपोन स्मार्ट फोन माल सांस होने वाले हैं तो कैंसमार्ट फोन का इंतजर हमें घर में करना चाहिए या फिर ने क्योंकि यह स्मार्ट फॉन हमें देखने के सिरीज में लिए ओ wavelengths 10x जो 5G वारेंट है वो हमें सिर्फ देखने कमलता है 17,000 वे जो प्रो वर्जन है वो हमें देखने कमलता है 23,000 तो चलिए जानते हैं क्या-क्या देखने कमलता है इस रेडमी के 10x सीरीज में या फिर कहें पोको एफटू सीरीज में आपको वीडियो पसंता दिया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा साथ ही साथ आप इसे इंट्रेस्स अक्ते हो टेकनोलोजिक बार में जान निकलिए तो हमारी सुब्सक्राब करना ना एक ओपरःद मुले साथ भी ऐस आतों बहुत बेंदा ना बूले तो चलिए शूरू करते हैं यह जो तीनों स्मार्टोन ऐसे जो दो स्मार्टोन है वह अल्मोस्ट ऑसीम सिर्फ दो तीन चीज मैं चाहीं ल clay तो बाकि स्भी तरीकी के सिंब स्मार्टफोन देहां पूले सब्सक्राइब बात करते हैं लोक की और लेटीटी तो दोनों स्मार्टफोन देखने में होगे बिलकुल रेडमी नोट नाइन अप्रो की तरह यहां दूसतों उसी तरह की कि आपको क्लास की बोड़ी देखने मिलेगी फ्रेंट और बाक साइड के तरफ से आपको कॉर्निंग गुरीला ग्लास फाइब का प्रोटेक्शन देखने मिलेगा मिडल में क्वार क्यामेर के सेट अपको रेड में 10x प्रो में देखने मिलेगा तो ट्रिपल कामेर के सेट अपको रेड साइज में देखने मिलते हैं डिक्टो 6.57 इंच का फुल एच्डी ब्लस सूपर आहमनेट डिस्प्ले हमें देखने मिलता है जिसमें आपको सब्सक्राइब देखने मिलता है साथ इसाथ दोनों आते हैं 60 हर्ट रिफ्रेश रेट के साथ है यहां पर आपको 90 हर्ट या फिर 120 रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले नहीं देखने मिलता जिस तरह से पोको एक्स्टू में देखने मिला था तो यह एक छोटा सा डिस अड़ 100 निट्सका यहां दोस्तों तो काफी ब्राइट और इन काफी पंची कलर सा आपको यहां पर देखने मिलेगे एक तो यह सुपर एमलेट डिसप्ले भी है अज साथ यहां पर काफी ब्राइट काफी ब्राइट बेक्नी मिलता है इसी के साथ ये एक वाटर रॉप नॉच वा है आंपले डिस्प्ले होने कीमें चैपको इन डिस्प्लेय फिंगर पृंट चैसे देखने क्मिलता है ज्या दूस्तों जो कि काफी फास्ट ए उप्टिकल फिंगर प्रिंट्ट सेंसर के साथ आपको फेस अनलोंका विचर दोनों स्मार्टफोन में देखने मिलता है तो आप स वर्स्टम देखनेंग मिलता है मीडिया टिक का डायमेंड सिटी एट ट्वेंटी वाला प्रोसेसर जिया दूस्तो यह प्रोसेसर बहतरीने क्वालकॉम स्नाप डाइगन सेवेन सिक्स्टी फाइब जी से जिया दूस्तो उससे भी बहतरीन गेमिंग का एक्सपेरेंस आपको यह प्रोसेसर देता है नजर डाले इसके एंडू टू स्कोर पे तो इसका स्कोर ओर दन फूर लाक है तो यहाँ पर आपको बहतरीन क्वालकॉम के प्रोसेर से एकसपरेंस देखनी मिलेंगा तो अगर आप गेमिंग के लिए स्मार्ट फॉन खरीदना चाते हो तो यह स्मार्ट फोन आपके लिए काफी कमाल का होगा क्यूंकि यहाँ पर आपको काफी पावार्फुल प्रोसेसर देखने मिलता है और साथ ही साथ अमलेट डिस्प्ले देखने मिलता है तो आपका गीमिंग का एक्सप्रेंच जो है वो काफी कमाल का होगा क्योंकि यहां पर आपको लिक्विड कूलिंग टेकनोलोजी भी देखने मिलते है इसकी बज़े से आपका स्मार्टफून जादा गरम भी नहीं होगा और गेमिंग लिए और एक फैक्टर मैंटर करता है जो कि इसकी बैटरी लाइफ तो यहां पर आपको काफी कमाल की बैटरी लाइफ भी जो है वो देखने मिलते है सारे 4000 एमेच की बैटरी आपको दोनों स्मार्टफून में देखने मिलते हैं सिर्फ यहां पर चार्जिंग स्लॉट में आपको डिफरेंस देखने मिलता है रेडमी 10x में आपको 22 वैट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने मिलता है तो दोनों स्मार्टफोन काफी फास् किस से चार्ज होता है तो यहां पर battery के मामले में बीब आपको काफी कमाल की battery देखरिगिंग उन्थों कर रहे हैं double description के बात लिए 2000 स्मार्टफोन काफी कमाल के option है 3 5 वेराएंट के वे तो यहां पर pro version में आपको देखने को मिलती है 20 MP की selfie तो on paper आपको दोनों smart phone में different selfies देखने को मिलती है बट मेरे ही सबसे, दोनों smart phone में आपको almost same result देखने को मिलेगा तो selfie के मामने में इतना ज्यादा कुछ फरक matter नहीं करता बट matter करता है इन दोनों smart phone में का back camera रहें दोस्तों एक में आपको triple camera का setup देखने मिलता है तो एक में quad camera का setup देखने मिलता है बट दूनों smartphone के जो first 2 lenses है वो almost same ही है 48 Megapixel की primary lens देखने मिलती है जो की sony की तरफ से आती है secondary lens 8 Megapixel की जो के एक ultra wide angle की lens है तो यहाँ पे first 2 lenses same है बट यहाँ पे आपको Redmi 10X Pro में देखने मिलती है एक 8 Megapixel की telephoto lens जिसमें आपको 3x hybrid zoom का भी support देखने मिलेगा इसका मतलब 30x digital zoom का जो की telephoto lens काफी कमाल के shots की चाहिए specially low light में यहाँ पे आपको OIS का भी support देखने मिलता है इसकी बज़े से आपके वीडियो जए वो काफी stable होगे बाकी lenses की बात करें तो यहाँ पे आपको 5-5 Megapixel के micron lens दोनों smartphone में देखने मिलते हैं तो औरहल बात करें कैमेरा की तो यहाँ पे आपको प्राइज के ऊपर नजर डाले तो यहाँ पे दोनों smartphone में प्राइज की सबसे काफी कमाल के cameras हमें देखने मिलते हैं बाकि अगर software की यहाँ पर बात करें तो आपको Android की यहाँ पर आपको देखने मिलेगा यहाँ पर हाइब्रेड स्लीम सॉट है यहाँ डेडिकेटर माइक्रो स्लॉट इसके बारे में मुझे तो पता नहीं है बर जब कभी भी पता चल जाएगा मैं आपको ज़रूर बता दूगा इसी के साथ वैरेंट की यहाँ पर बात करें तो फिलाला एक एक वैरेंट आपको दोनों स्मार्टफून में देखने मिलता है 6GB के राम 64GB का स्टोरेज जिसकी प्राइज है 17,000 जो रेड में 10X प्रो है उसका बेस वैरेंट है 8GB के राम 128GB का स्टोरेज उसकी प्राइज है 23,000 तो यहाँ पर आपको काफी कमाल की बेखने मिलता है और बहतरीन कामरा सेट अब वीजो वह देखने मिलता है इसी के सब सूपर अमलेट डिस्प्राइज आपको 17,000 में देखने मिलता है शामी के स्मार्टफून में तो मेरे इसाप से जो आपको रेड में 10X उसका सच में इंतादार करना चाहिए क्योंकि 17,000 म बेखने मिलते है यहाँ आपको डूल 5G का भी सपोर्ट अधेकरिंग मिलता है तो यहाँ पर में कहुगा कि आप इन दोनों स्मार्टफून का सच में इंताद जरूर कि यह दोनों स्मार्टफून इंडिया में किस नाम से आए तो यहाँ पर कहे रहे है कि जो प्रो वर्जन इंडिया में किस नाम से आते हैं और रही बात प्राइजिंग के तो यहाँ पे इंडिया में आपको थोड़ी सी ज्यादा प्राइज बिलिगा इसका इसा पीनियाट में जरूर फ़ोन फोन की से लाते है कि इंप्रनऊ 2023 में देखने मेलेगे तो दोस्तों आपको इंदों में से कौन सा स्मार्टफोन पसंद आए या प्लीज हमें जरूर बताएए तो फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही है अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज इस वीडियो क लाइक जरूर केजिगा साथ या आप इसे को सब्सक्राइब करना ना भूले साथ ही साथ उसा बेल आइकाउन को पर दवाना ना भूले तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो